पत्रकार अपनी एक पहले से सोच डिसाइड करके आ रहे हैं, वो अपनी बात हम पर थोपने की कोशिश कर रहे हैं, हमारी बात ही नहीं सुन रहे, हम हम महिलाओं पर जबरदस्ती दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
परिवार है अग्निवीर शहीद ਦਾ ਭੈਣ ਹੈ।
ਕਿਹਨੇ ਭੇਜਿਆ? ਮੋਦੀ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ?
ਆ ਮੋਦੀ ਨੇ ਭੇਜਿਆ, ਰਿਪੋਰਟ ਲੱਗ ਰਹੀ ਦਾ दोगला रिपोर्टर देख लो।
ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਸਤ ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਫਿਰ ਝੂਠੀਆਂ
ये ये बहन है अग्निवीर शहीद अजय सिंह जी, ये माता जी हैं अग्निवीर शहीद अजय सिंह जी की।
ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਚੱਕਿਆ ਅਗਨੀਵੀਰ।
हर बार की तरह इस बार भी अग्निपथ योजना विवादों के घेरे में है, लेकिन इस बार कारण कुछ और है। इस बार कारण है मुआवजे की राशि को लेकर जो घमासान मचा हुआ है। राहुल गांधी ने एक तारीख एक जुलाई को संसद भवन में जाकर ये कहा कि जो अग्निवीर हैं उनको मुआवजे की कोई राशि नहीं दी जाती है। एक जवान और दूसरे जवान में बीजेपी जो है वो भेद कर रही है, दो जवानों के बीच में दरार पैदा कर रही है और अपने आप को देशभक्त कह रही है। मुआवजे की राशि नहीं देकर युवाओं के बीच में जो कौशल है, जो उनका जो उनका जोश है वो कम हो रहा है, इस तरीके की बात राहुल गांधी ने की थी। और इसका कटाक्ष करते हुए राजनाथ सिंह ने कहा कि जितने भी अग्निवीर जो शहीद होते हैं उन सबको एक करोड़ की मुआवजे राशि दी जाती है। इतना पूरा घमासान था। इसके बाद पंजाब के एक जवान है जो शहीद हो गए हैं, अजय सिंह, उनको कोट करते हुए राहुल गांधी ने ये कहा था कि ये वो परिवार है जिससे मैं खुद मिला था, इनको कोई मुआवजा राशि नहीं मिली है। और ये वाली जो बाइट थी वो लगातार वायरल होती रही और शहीद के जो पिता हैं वो आकर ये कह भी गए कि राजनाथ सिंह ने ये कहा कि एक करोड़ की मुआवजा राशि मिलती है लेकिन हमें किसी तरीके की कोई मुआवजा राशि नहीं मिली है। तो राजनाथ सिंह ने जो कहा वो गलत है, इस तरीके की बात जो अग्निवीर शहीद अजय सिंह है उनके पिता ने कही थी। बस ये जो बाइट थी उसको राहुल गांधी ने फिर से शेयर करके कहा कि राजनाथ सिंह को माफी मांगनी चाहिए क्योंकि उन्हें उन्होंने पूरे संसद में झूठ कहा है और इसके लिए उन्होंने उन्हें संसद से माफी मांगनी चाहिए, देश से माफी मांगनी चाहिए, जवानों से माफी मांगनी चाहिए, अग्निवीर का जो शहीद परिवार है अजय सिंह उससे भी माफी मांगनी चाहिए क्योंकि राजनाथ सिंह ने कहा कि एक करोड़ की मुआवजा राशि दी जाती है। तो राहुल गांधी और राजनाथ सिंह के बीच में जो कंट्रोवर्सी हुई उसके बाद तमाम मीडिया पत्रकार अजय सिंह के घर में डेरा जमाने लगे। इस डेरा जमाने के चक्कर में एक प्राइवेट न्यूज चैनल के पत्रकार को परिवार वालों का ये आरोप है कि वो दबाव बनाकर अपनी बात थोपने की कोशिश कर रहे हैं। आप वीडियो में देख रहे होंगे कि अजय सिंह की जो बहन है वो सीधे-सीधे पत्रकार से ये सवाल पूछते हुए कहती हैं कि क्या तुमको मोदी ने भेजा है या तुम मोदी के कहने पर आए हो। ऐसा इसलिए क्योंकि परिवार लगातार ये कह रहा है कि मुआवजे की कोई भी राशि परिवार को नहीं मिली है, मुआवजे का एक भी पैसा परिवार को नहीं मिला है, बैंक से इंश्योरेंस का पैसा भले मिला है लेकिन मुआवजा राशि नहीं मिली है। पंजाब सरकार ने हमें भले थोड़ी मदद की थी लेकिन केंद्र सरकार की तरफ से और भारतीय सेना की तरफ से कोई पैसा नहीं मिला। ये परिवार बार-बार कह रहा है, उनके पिता खुद इस बात की पुष्टि कर चुके हैं, लेकिन ऐसा परिवार वालों का कहना है कि पत्रकार अपनी एक पहले से सोच डिसाइड करके आ रहे हैं, वो अपनी बात हम पर थोपने की कोशिश कर रहे हैं, हमारी बात ही नहीं सुन रहे, हम हम महिलाओं पर ज़बरदस्ती दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इस वीडियो में आप देख रहे होंगे कि जो महिलाएं हैं वो बार-बार उन पर आरोप लगाकर ये कहती हैं कि तुम मोदी के साइड से आए हो क्या, मोदी के कहने पर तुम ये बात कह रहे हो क्या। ये सब पत्रकार बिरादरी पर एक सवाल खड़ा तो करता ही है, क्योंकि पत्रकार का पेशा ये है जिसमें आप सत्ता की भी बात सुनेंगे और जो पीड़ित है या जो दूसरा पक्ष है उसकी बात भी सुनेंगे। लेकिन परिवार वालों का ये कहना है कि ये जो पत्रकार हैं वो हमें घेर लिए हैं, हमारी बात ही नहीं सुन रहे, हमको जबरदस्ती ये कह रहे हैं कि मुआवजे की राशि मिली है, जबकि हम ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें मुआवजे की राशि नहीं मिली है। ये पूरे कंट्रोवर्सी का जो वीडियो है उसमें आप देखेंगे कि शहीद की बहन है और शहीद की माँ भी नजर आ रही हैं।
मोदी ने भेजा है ये अग्निवीर परिवार नाल ये अग्नि को देना आप उनको बोले ना।
ਸਾਇਲੈਂਸ ਪਲੀਜ਼। ਪਹਿਲੇ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਭੇਜਿਆ? ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ ਨਾ? ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੰਮੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ ਨਾ? ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ ਨਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਕਿਉਂ ਭੇਜੂਗਾ ਕੈਮਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ? ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਭੇਜਿਆ? ਸਾਰੇ ਆਪ ਆਏ ਨੇ ਭਾਈ। ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਤਾਂ ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਵੀ ਲੈ ਲੈ ਜਾਓ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਵਾਪਸ ਲੈ ਜਾਓ, ਸਾਡਾ ਖਹਿੜਾ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਨਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਓ। ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਬੋਲਦੀ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਸਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਪੁੱਤ ਮੋੜਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਭੇਜਿਆ ਸੀ। ਮੈਂ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਬੋਲਦੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਕਹ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਕਹਿ, ਨਹੀਂ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਵੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਬੋਲਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਨਹੀਂ ਪੈਸੇ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਸਾਨੂੰ ਕਾਹਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ ਪਿਆ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ ਪਿਆ ਸਾਨੂੰ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤ ਚਲ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਸਾਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਆ।
तो अजय सिंह के घर के दरवाजे पर उनकी एक तस्वीर नजर आती है और गेट के पास तमाम महिला नजर आती हैं। घर से बाहर निकलकर महिला तमाम पत्रकारों से जूझते हुए नजर आ रही हैं। तो इस पूरे कंट्रोवर्सी के बीच सेना की भी एंट्री हो जाती है। सेना का अपना एक ट्वीट आता है। भारतीय सेना ट्वीट करते हुए राहुल गांधी के बात को गलत साबित करते हुए कहती है कि अंठानवे लाख रुपए की पहली किस्त शहीद अजय सिंह के परिवार को पहुंचा दी गई है। सेना ने ट्वीट करते हुए कहा कि हम अजय सिंह के सर्वोच्च बलिदान का सम्मान करते हैं, हमने अंतिम विदाई पूरी सैन्य साजबाज के साथ दी थी। तो सेना ये कह रही है कि पहली किस्त अंठानवे लाख उनतालीस हजार रुपए पहली किस्त परिवार को पहुंचा दी गई है और दूसरी किस्त जो है वो पहुंचाई जाएगी। 67 लाख रुपए की बात है। दूसरी किस्त कुछ जरूरी प्रावधान के बाद परिवार तक पहुंचा दी जाएगी। इसके लिए हम जल्दी ही कार्रवाई कर रहे हैं, उसके बाद दूसरी किस्त भी पहुंचा दी जाएगी। तो सेना ये कहती है कि टोटल मिलाकर एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए परिवार वालों को दिए जाएंगे। तो सेना का ये बयान ये साफ करता है कि जैसे राजनाथ सिंह ने कहा था कि एक करोड़ रुपए हर जो अग्निवीर शहीद हो रहा है उसको दिया जा रहा है, लेकिन इस पर भी पेच फंसा हुआ है। ये जो सेना का ट्वीट आया है, भारतीय सेना का, उसने ये कहा कि उसने अंठानवे लाख रुपए दे दिए हैं, लेकिन परिवार ये कह रहा है कि उसको कोई पैसा मिला नहीं है, उसको सेना की तरफ से कोई पैसा नहीं मिला, केंद्र सरकार की तरफ से कोई पैसा नहीं मिला। और यही बात राहुल गांधी ने भी की थी, संसद भवन में की थी, अपने ट्वीट में की थी, और इसी पर पूरा मसला जो है अभी भी फंसा हुआ है। या तो शहीद परिवार वाले झूठ बोल रहे हैं, या तो राहुल गांधी झूठ बोल रहे हैं, या तो राजनाथ सिंह झूठ बोल रहे हैं, या तो भारतीय सेना झूठ बोल रही है। क्योंकि भारतीय सेना ये कह रही है कि हमने पैसा दिया, परिवार ये कह रही है हमें पैसा नहीं मिला, तो बीच में पैसा कहाँ गया। इस सब के बीच एक और मजेदार चीज है, वो ये कि तीन और अग्निवीरों का नाम सामने आ रहा है और ये कांग्रेस ये बता रही है कि इन तीन और अग्निवीर जो पंजाब के ही हैं उनको भी किसी तरीके की कोई मुआवजा राशि नहीं मिली है। तो बाकी मुआवजे राशि को लेकर ये पूरी कंट्रोवर्सी जो है वो सामने आ रही है। इस बार फिर से अग्निवीर योजना जो है वो फिर से जो है वो घेरे में है, तमाम सवालों के घेरे में है, और अग्निपथ योजना शुरू से ही सवालों के घेरे में है और इस बार मुआवजे की वजह से घेरे में है। शहीद परिवार ने ये साफ किया है कि हमें बैंक की तरफ से पचास हजार रुपये मिला था और पंजाब सरकार ने दिया था। तो बाकी इस पूरे कंट्रोवर्सी पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा।